हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने फर्स्ट टाइम विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ फ्री Stock Market Classes इस चैनल को भी अगर आप चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो, यहाँ पे भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सिलेक्ट कर लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, यहाँ पे वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात कहना चाहूँगा, कुछ तो टेक्निकल इशूज़ चल रहे हैं अभी के। अगर मैं बात करूँ, ऑलरेडी दो इंपॉर्टेंट वीडियोस आ चुके हैं, दोनों वीडियो की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। बट आप देख सकते हैं कुछ टेक्निकल इशू के कारण आपको एक ही वीडियो यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अगर आप चाहो तो कम्युनिटी जो टैब रहता है वहाँ पे अगर आप जाके देखोगे तो ये देखिए आपको ये वाला वीडियो जरूर देखने को मिल जाएगा, उसका लिंक मैंने यहाँ पे ऊपर प्रोवाइड कर दिया है। उसी के साथ साथ इसके पहले का भी वीडियो था, उसका भी लिंक आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगा। सो टेक्निकल इशू जैसे ही सॉल्व हो जाएगा आप लोगों को ये सारी बातें यहाँ पे मिल जाएगी। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे डेफिनेटली मतलब जिस बात का डर था दोस्तों वही चीज़ अभी हम लोग को होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। न्यूज़ की बात करें, बिल्कुल भी अच्छी न्यूज़ यहाँ पे नहीं है, राइट। एंड देखा गया तो दोस्तों जो आग यहाँ पे लगी थी वो आग अब मतलब कहाँ से लगी थी, ये महाराष्ट्र से हम लोग को ये चीज़ें देखने को मिली थी, मुंबई से देखने को मिली थी, वो वही आग अभी फैलते फैलते दिल्ली तक जा चुकी है। मतलब सर कहने की क्या कोशिश कर रहे हो? तो दोस्तों कल के दिन में मैंने आप लोगों के लिए एक वीडियो बनाया था, आप लोगों को याद होगा, किससे रिलेटेड, कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड। यस, जो रियल एस्टेट डेवलपर्स है, राइट, जो बिल्डिंग बनाने का काम करते हैं, वो खास करके मुंबई पुणे से रिलेटेड अगर हम लोग बात करें, उन्होंने सरकार को एक चेतावनी दी थी। कौन सी चेतावनी? कि उनकी कुछ डिमांड है, अगर वो कंप्लीट नहीं हुए तो वो यहाँ पे काम बंद कर देंगे। सो दोस्तों ये जो आग है दोस्तों अभी दिल्ली एनसीआर तक पहुँच चुकी है। मतलब साफ साफ मैं बताना चाहूँगा, ये देखिए आर्टिकल भी यहाँ पे पब्लिश हो चुके हैं और उनमें भी साफ साफ यही चीज़ें बोली है। आफ्टर महाराष्ट्र, कल ही हम लोगों ने एक खबर देखी थी, आफ्टर महाराष्ट्र डेवलपर्स रिलेटर्स की अगर हम लोग बात करें इन दिल्ली एनसीआर थ्रेटन, मतलब यहाँ पे चेतावनी दे रही है टू हॉल्ट कंस्ट्रक्शन, काम रोक देंगे, वार्निंग दे रहे हैं। एंड इसके पीछे का रीज़न वही है, कल हम लोगों ने देखा था as raw material prices soar. So यहाँ पे वो मतलब क्यों यहाँ पे धमकी दे रहे, क्यों चेतावनी दे रहे कि काम बंद करेंगे, क्योंकि रॉ मटेरियल प्राइस बढ़ना थोड़ी ना सरकार के अभी हाथ में है। सो दोस्तों वो थ्रेट इसीलिए दे रहे हैं, चेतावनी इसीलिए दे रहे क्योंकि वो सरकार से कुछ विनती कर रहे कि फिलहाल की जो सिचुएशन है अगर उसमें सरकार ने इनको मदद नहीं की तो बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। एंड यहाँ पे बहुत अच्छा खासा सवाल कल किसी ने भी यहाँ पे पूछा था, सर काम बंद करने से रिलेटेड धमकी दे रहे हैं ना, तो अल्टीमेटली इन्हीं का नुकसान है, तो सरकार क्यों डरेगी? तो दोस्तों सरकार इसीलिए डरती क्योंकि कल भी मैंने बताया था कि सबसे ज़्यादा जो लेबर हम लोग को देखने को मिलते हैं, वर्कर्स देखने को मिलते हैं, वेजेस या जो हम लोग यहाँ पे देखते हैं वो कहाँ पे देखने को मिलते हैं आपको, रियल एस्टेट में ही देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं, राइट। तो इसीलिए दोस्तों सरकार सोच समझ कर ही यहाँ पे डिसीजन लेता है, थोड़ा सा सरकार भी यहाँ पे कमज़ोर हो जाता है। बट कल के दिन की बात करें दोस्तों तो सरकार भी ऐसे जो रवैया यहाँ पे रहा है रियल एस्टेट डेवलपर्स का, वो सरकार को भी बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। सरकार ने कहा ठीक है आप अपनी बात रख सकते हो, बट ये कोई तरीका नहीं हुआ जो मतलब जिस तरीके से आप लोग जो ये धमकी ही बोल सकते हो कि दे रहे कि हम लोग काम ही बंद करेंगे, ये मतलब बात करने का तरीका नहीं हो। क्योंकि अगर देखा गया तो बिजनेस हर कोई कर रहा है, कल अगर हम लोग फ्यूचर की बात करें तो मतलब ये फ़िलहाल की जो सिचुएशन है वो हर किसी के लिए इक्वल है, राइट। कल तो और ऐसे अलग अलग सेक्टर भी यहाँ पे शुरू हो जाएंगे कि हम लोग काम बंद कर देंगे, आपने इनकी बात सुन ली अभी हमारी भी सुनो। तो ये कोई तरीका नहीं होता है, सरकार इसके चलते नाराज़ हो चुकी है। बट दोस्तों आप देख सकते हैं जैसे मैंने कहा कि ये जो आग है वो दिल्ली एनसीआर तक यहाँ पे पहुँच चुकी है। तो चलिए आ जाते हैं थोड़ा सा इसके बारे में डिटेल में पढ़ लेते हैं, तो हमें थोड़ा सा अंदाज़ा मिल जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो महाराष्ट्र में जो चीज़ें देखने को यहाँ पे मिली थी सेम चीज़ें अभी हम लोग को दिल्ली एनसीआर में होते हुए देखने को मिली, जो कि ऑलरेडी हम लोगों ने यहाँ पे पढ़ लिया है। देन इसके पीछे का रीज़न जैसे मैंने कहा कि इतने ज़्यादा दोस्तों यहाँ पे प्राइजेस बढ़े, देखिए इसके पहले भी प्राइजेस बढ़े हैं। अगर मैं कंस्ट्रक्शन कंपनीज की बात करूँ, डेवलपर्स की बात करूँ, वो उतने टाइप का प्रोविजनिंग भी यहाँ पे करके रखते थे, सब कुछ कैलकुलेशन रहता है। बट ये जो सडन यहाँ पे प्राइजेस बढ़े, और दोस्तों एक चीज़ की प्राइस नहीं बढ़ी है, मतलब सीमेंट या फिर स्टील की सभी चीज़ों की प्राइस बढ़ी, कितनी बढ़ी है वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। हर एक कंपोनेंट जो यहाँ पे रियल एस्टेट के इसमें, मतलब पहले तो अगर हम लोग बात करें तो स्टील लगेगा आपको, देन सीमेंट लगेगा, उसके प्राइजेस बढ़े, देन घर बनाने के बाद उसके अंदर पेंटिंग करना पड़ता है, उसका प्राइस बढ़ा है, देन टाइल्स सिरेमिक्स की अगर हम लोग बात करें उसका दाम बढ़ा है, अलग अलग इक्विपमेंट्स जो लगते हैं अंदर उसका दाम बढ़ा है, किचन से लेके बाथरूम तक जितनी भी सारी चीज़ें, प्लम्बिंग की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, पाइप्स की बात करें, वायरिंग की बात करें, स्विचेस की बात करें, फ़ैन की बात करें, हर चीज़ महंगी हो चुकी है। और इसके चलते जो रियल इस्टेट वाले जो कंपनीज है दोस्तों, आप देख सकते हैं उनके जो मार्जिन है वो इतने ज़्यादा मतलब यहाँ पे हिल चुके हैं कि आने वाले समय में मतलब ऐसा हो जाएगा, मैं एक रफली बता रहा हूँ कि सौ रुपये में अगर वो यहाँ पे फ्लैट बनाते हैं तो उनको सौ रुपये में ही बेचना पड़ सकता है। सो अल्टीमेटली फ़ायदा क्या फिर इतना एफर्ट्स मेहनत करके, इनफैक्ट ऐसी भी हालत हो सकती कि उनको मतलब कुछ पैसा भी ना मिले। सो इतनी हालत यहाँ पे ख़राब हो चुकी है और वो सरकार से एक ही रिक्वेस्ट कर रहे हैं, क्या रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि हमें टाइम बढ़ा के दीजिए। टाइम मतलब प्रोजेक्ट कंप्लीशन का, कल कल का वीडियो आपको याद होगा कि प्रोजेक्ट कंप्लीट करने का एक डेडलाइन होता है, अगर आप वो नहीं करते हैं तो आपके ऊपर हेवी पेनल्टी लगेगी। सो टाइम बढ़ाकर यहाँ पे दीजिए। बस सरकार भाई वही बोल रही है कि क्या गारंटी आने वाले छः महीने में भी स्थिति अगर सामान्य नहीं हुई तो आप वापस टाइम बढ़ाने से रिलेटेड अड़ जाओगे। तो ये कोई तरीका नहीं होता है कि सरकार को थ्रेटन करने से रिलेटेड कि हम लोग काम बंद करेंगे, बाकी लोगों का क्या हो जाएगा। तो फिलहाल देख लेते हैं अभी सरकार इस चीज़ के साथ कैसे डील करते हैं, क्योंकि अभी जो आग है वो मुंबई से लेकर, जैसे मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया, पुणे में तक हम लोग को जाते हुए देखने को मिला था। एंड सेम चीज़ अभी हम लोग को दिल्ली एनसीआर तक भी यहाँ पे चीज़ें जाती हुई देखने को यहाँ पे मिली है। एंड दोस्तों यहाँ पे जो चीज़ है वो कोई एक पर्टिकुलर कंस्ट्रक्शन कंपनी नहीं कर रही है, हम लोग कह सकते हैं जो उनकी एसोसिएशन जो बॉडी रहती है मेन, राइट, वो यहाँ पे इन चीज़ों से रिलेटेड यहाँ पे डिमांड कर रही है, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। देखिए उन्होंने भी कहा कि 30 से 40 परसेंट यहाँ पे इतने प्राइस बढ़े हैं, कैसे हम लोग डील कर पाएंगे इस चीज़ के चलते। सो अभी देख लेते हैं, उन्होंने ये भी कहा कि कोविड नाइन्टीन भी कुछ भी नहीं था, जो अभी की सिचुएशन है वो रियल एस्टेट डेवलपर के लिए सबसे ज़्यादा वर्स्ट है, जो कि इतने सालों तक आज तक इतिहास में ऐसा खराब हालत देखने को नहीं मिला है। प्राइजेस ज़रूर बढ़े हैं बट इतने सडनली बढ़े हैं किसी को भी नहीं पता था, क्योंकि देखिए मैंने आपको बताया था कि क्रूड एक ऐसी चीज़ है, ऐसा रॉ मटेरियल है कि क्रूड ऑयल अगर महंगा हो जाता है तो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली सभी चीज़ें महंगी होना शुरू हो जाएगी, और यही चीज़ें देखने को मिल रही है। एंड यहाँ पे प्रॉब्लम क्या हुआ है कि कुछ आ, मतलब अगर जो यहाँ पे बिल्डिंग रहती है, आप लोगों को पता है यहाँ पे फ्लैट्स रहते हैं, वो पहले ही बेच देते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं प्राइस बोल देता हूँ ऐसे ही दो करोड़, अभी दो करोड़ पे ऑलरेडी डील हो चुकी है, सब कुछ यहाँ पे हो चुका है। एंड वो एक्चुअल में जो फ्लैट पहले बनने वाला था, फॉर एग्जांपल अगर बन जाता है एक करोड़ में, आज उसको ही बनाने के लिए उनको लगभग ढाई करोड़ आ सकता है खर्चा। सो उनके हाथ में तो कुछ बचेगा ही नहीं। सो ये फिलहाल चीज़ें यहाँ पे चल रही है। एंड बायर्स तो थोड़ी ना सुनेंगे, वो तो कहेंगे पहले ही हमारा कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे हो चुका है। सो बहुत ही ज़्यादा झगड़े वाला माहौल यहाँ पे बन चुका है, अभी देखना पड़ेगा। बट वो डर था, एंड ये डर दोस्तों मैं आज आपको बताना चाहूँगा, ये मुंबई में हुआ, पुणे में हुआ, दिल्ली तक गया है, इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं। अभी बाकी के भी अलग-अलग स्टेट सिटीज़ के डेवलपर्स अगर शुरू हो जाते हैं इसी तरीके का प्रेशर सरकार के ऊपर बनाने से रिलेटेड, सो इसमें भी आप लोगों को कोई ताज्जुब यहाँ पे होना नहीं। सो दोस्तों ये जो न्यूज़ थी अभी आप लोगों को यहाँ पे पता चल गया, जैसे मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया। एंड इसी के चलते जो रियल इस्टेट वाले जो स्टॉक्स है आप लोग देख देखिए ऑलरेडी ये सेक्टर कैसा है मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया है, राइट। बहुत ही मतलब जितने भी सेक्टर है उसमें से सबसे हमेशा ये लास्ट में आता है। ज़्यादा इसमें से भी बेस्ट वाला जो है गोदरेज प्रॉपर्टीज़, उसके भी रिटर्न्स आप देख सकते हैं बहुत ही नॉमिनल यहाँ पे रहते हैं। बाकी जितने भी स्टॉक्स है आप लोग देख सकते हैं बहुत ही बुरी तरीके से पिटाई हम लोग को उनके यहाँ पे होते हुए देखने को मिल रहा है। एंड ये आगे जाके और भी पिटाई यहाँ पे हो सकती है। अभी देखना पड़ेगा कि सरकार इनसे रिलेटेड क्या फैसला लेते हैं। बहुत ही मुश्किल फैसला है, क्योंकि अगर सरकार यहाँ पे इनसे रिलेटेड बातें सुन लेती है तो आप सोच के देखिए कि आगे जाके हर कोई सेक्टर बोल लेगा, राइट। एंड बेस्ट तो अभी आप लोगों को पता है कि जीएसटी काउंसिल की बैठक है, उसमें तो रेट्स अगर चेंज हो जाते हैं, राइट, कोई एक सेक्टर में पकड़ लेता हूँ, फॉर एग्जांपल टेक्सटाइल, टेक्सटाइल वाले भी बोल देते हैं कि ये क्या कर दिया सरकार ने, रेट्स बढ़ा दिए, अभी हमारे मार्जिन खराब हो गए, हम भी यहाँ पे कंस्ट्रक्शन जैसे उन्होंने बंद किया था हम भी हमारा काम बंद करेंगे। सो ये कोई तरीका नहीं होता है। तो बहुत ही टफ सिचुएशन है फिलहाल, देख लेते हैं सरकार किस तरीके का रवैया यहाँ पे अपनाता है। बट फिलहाल जो हालत देखने को मिल रही है इसके चलते जो रियल इस्टेट वाली कंपनीज है दोस्तों उनकी बहुत ही बुरी तरीके से बैंड बच चुकी है। इसीलिए दोस्तों रियल इस्टेट में इन्वेस्ट करने से पहले सौ बार यहाँ पे सोचना चाहिए। हाँ नो डाउट हम लोग कह नहीं, ये नहीं कह सकते कि ये कंपनियां खराब है, गोदरेज प्रॉपर्टीज़ खराब है या फिर लोधा बिल्डर्स या फिर ओबेरॉय रियल्टीज, फोनिक्स, ये कंपनियां खराब नहीं है, बट इनका जो बिजनेस ही है वो ऐसा बिजनेस है जो कि आप लोग देख सकते हैं जहाँ पे मार्जिन्स पहले से ही हम लोग को प्रॉब्लम में देखने को मिल जाते हैं। एंड ऐसी कोई सिचुएशन अगर आ जाती है तो उसमें क्या धज्जियाँ उड़ चुकी है अभी आप लोग ईजिली यहाँ पे देख सकते हो। सो इसीलिए आप लोगों ने बहुत ही सावधानी यहाँ पे बरतनी चाहिए। ये इस वीडियो का बताने का सबसे मेन मकसद यहाँ पे आप लोगों के लिए यहाँ पे था। सो आशा करता हूँ दोस्तों ये जो मेन वीडियो था यहाँ पे आप लोगों को सारी चीज़ें यहाँ पे समझ में आई होगी, न्यूज़ क्या थी। एंड मैं अगेन कह रहा हूँ दोस्तों इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं एंड या फिर सरप्राइज होने की ज़रूरत नहीं कि अगर बाकी भी मतलब कल परसों भी अगर हम लोग को बाकी स्टेट सिटीज़ से अगर ऐसी खबरें आती हुई देखने को मिली कि यहाँ पे भी कंस्ट्रक्शन बंद कर रहे हैं या फिर थ्रेटन कर रहे हैं तो वो भी हम लोग को शायद से देखने को यहाँ पे मिल सकता है। सो, फिलहाल का जो सिचुएशन है रियल एस्टेट के लिए, स्टॉक्स के लिए बहुत ही ज़्यादा चैलेंजिंग है। इसीलिए अगर आप जाना भी चाहते हो, जो कि बहुत ही डेंजरस है, बट स्टिल अगर जाना ही चाहते हो जो कि आपका आखिरी चॉइस होता है, स्टिल आप जो अच्छे स्टॉक्स है उन्हीं के साथ रहना। जो मैं बार बार कहता हूँ कि गोदरेज प्रॉपर्टीज़, ओबेरॉय रियल्टीज एंड थोड़ा रिस्क लेना चाहते हो तो लोधा डेवलपर्स, दैट्स इट। ये तीन ही ऐसे हैं जो कि इन सिचुएशन में अच्छा खासा डील कर सकते हैं। शोभा बिल्डर्स भी है या फिर फोनिक्स भी है, बट ये तीन टॉप नॉच है जो कि मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पे रखे। आप चाहो तो इनको भी यहाँ पे स्टडी कर सकते हो। सो आशा करता हूँ आप लोग को वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो जरूर लाइक एंड शेयर यहाँ पे कर देना। एंड अभी तक डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लिंक के थ्रू अकाउंट ओपन कर सकते हो। आपका नाम और कौन सा अकाउंट ओपन किया है जरूर मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना। तो पच्चीस वीडियो की लिस्ट है बेसिक ऑफ Stock Market से रिलेटेड, वो आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। सो वीडियो को क्लोज करने से पहले वापस याद दिलाना चाहूँगा, इसके पहले दो वीडियोस ऑलरेडी आ चुके हैं, उसके लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हैं। कुछ तो टेक्निकल इशू है उसके कारण वो आप तक नहीं पहुंचे हैं। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।